जय हिंद मेरे किसान भाइयों। दोस्तों, अभी क्या हुआ, कल बहुत अच्छी तरह से सभी जगह पर बारिश हुई है और अभी फसल लगाने का जो टाइम है वो नज़दीक आ रहा है। तो हमें क्या करना है, आपको चाहे कौन सी भी फसल लगाए, सोयाबीन हो, कपास या तूर, चाहे कौन सी भी हो, लेकिन आप उसे बीज उपचारित ज़रूर करें। क्योंकि बीज उपचारित करने से क्या होता है, जो पहले समय में यानी कि एक माह के अंदर जितने सारे रस चूसक कीट या कोई भी अन्य कीट हो, वो हमारी फसल पर कम से कम आते। और जब आप बीज उपचारित करते हो तो उस समय कुछ बातों को आपको खास कर कर ध्यान में रखने का है। वो बातें क्या है क्या नहीं, चलो आप हम क्या करते हैं, बीज उपचारित करते समय उसकी बात करेंगे। चलो ये रहा दोस्तों, हम इससे बीज उपचारित करेंगे। ये देख सकते हैं आप, इसमें जो कंटेंट आता है यहाँ पर देख सकते हो, थाइमेथॉक्साम करके जो तीस प्रतिशत एफ एस फॉर्म में आता है। आप किसी भी अन्य कंपनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मुझे नज़दीकी दुकान में यही मिला था तो मैंने यही लाया। और इसके साथ हमें किसी भी फंगिसाइड का यूज़ अवश्य करना है, ताकि हमारी जो जितनी सारी तूर में आप देख सकते हो बहुत सारी समस्याएं जो होती है वो जड़ सड़न की होती है, उसे ख़त्म करने के लिए हमने ये लिया है। इसमें आप देख सकते हैं कार्बेंडाजिम में बारह प्रतिशत और प्लस मेनकोजेब तिरसठ प्रतिशत डब्ल्यू पी फॉर्म में आता है। इससे क्या होता है, जो फंगस होते हैं हमारे ज़मीन के अंदर वो मर जाते हैं और हमारी जो फसल है ज़्यादा बारिश होने के कारण जड़ सड़न के कारण वो सूख जाती है और पौधे वही के वही मर जाते हैं। आपने देखा होगा पिछले साल क्या हुआ था, जब हमारे तुअर को जब फलियाँ लगी थी उस समय में भी हमारी जो फसल है वो जल गई थी। तो इसका हम प्रयोग करने वाले और कैसे करेंगे कैसे नहीं, चलो देखते हैं। दोस्तों आपको मैं एक बताना चाहता हूँ, आप किसी भी कीटनाशक के साथ ऐसे अपने हाथों से नहीं छूने का, क्योंकि वो काफ़ी ख़तरनाक भी हो सकते हैं। तो हमने क्या किया है, ये देख सकते हैं, एक मेडिकल स्टोर में जाकर ये हैंड ग्लोव्स लिया है। आप कभी भी दवाई छिड़कते समय व किसी भी अन्य समय हैंड ग्लोव्स का इस्तेमाल करें, दवाई को अपने हाथों से सीधा ना छुए। ये दोस्तों आप देख सकते हैं, इसमें हमने तूर का जो सारा बीज है इसमें डाल दिया है। चलो दोस्तों आप ये देख सकते हैं, आपको ये देखकर हो सकता है कि अस्पताल की याद आई हो, लेकिन सिर्फ इसे पहनने से अस्पताल की याद ही आती है, लेकिन अस्पताल में जाने का काम नहीं पड़ता। तो मेरे आपसे ये गुजारिश है कि आप किसी भी दवाई का इस्तेमाल करते समय कीटनाशक इसका यूज़ ज़रूर करें।